एकादशी ब्रत की आप सभी को खूब सारी सुब कामना है कार्तिक माह में पढ़ने वाली एकादशी अपने आप में विसे से दुरलब है स्रीहरी विश्णु का पावन मा है और एकादशी ब्रत उन्हीं को समर्पित है आज शाम के समय आप सभी को आवश्यक रूप से दीपदान करना है ताकि जीवन सुख में हो सबसे पहले आप सभी को यह बताते हुए चलो कि एकादशी का ब्रत कप करना है आप सभी एकादशी तिथी आरंब हो चुकी है आज सुबह 8 बचकर अर्थात कृष्ण पक्षी की जो एकादशी है 8 नौमबर की सुबह 8 बचकर 23 मिनट से आरंब हो जाएगी और 9 नौमबर को 10 बचकर 41 मिनट के आसपास तक समापत रहेगी हाला की 8 नौमबर को 10 मिने तिथी रहने के कारण इस बार 9 नौमबर 2030 को एकादशी का ब्रत किया जाएगा ठीक है आप सभी ध्यान पूरवक सुनिएगा 9 नौमबर को एकादशी का ब्रत किया जाएगा परन्तु एकादशी तिथी शुरू हो चुकी है एकादशी ब्रत और एकादशी तीथी का महत में सबसे अधिक कहागिया है आगर आप सभी ब्रत करते हैं तो 9 नाउंबर को करेंगे क्योंकि दसमी मिसरित एकादशी उतनी जाधा फल देने वाली नहीं होती है जितनी 12 मिसरित एकादशी होती है तो इन चीजों को note down करते हुए चलिएगा, साथ के साथ आप सभी को दीबदान का एक नियम, एक संपूर्ण विधान इस वीडियो में जानकारी प्राप्त होगी, साथ के साथ उपाए भी प्राप्त होंगे, तो वीडियो में बने रही है, अब एकादशी ब्रेत करना जितना आज बचकर 50 मिनट तक अपने ब्रेत को खोल लेजिएगा, ठीक है, पारण का सही समय यही है, इस दिन द्वादशी तिति समापन दोपहर 12 बचकर 35 मिनट के आसपास हो रहा है, ठीक है, इन चीजों को note down करते हुए चलिएगा, ताकि आप सभी को संपूर्ण रूप से अग समी तिति देखी जाती है, जिसके जो है, जिसमें ब्रत खोलना और ब्रत करने का नियम निरधारित होता है, तो आप सभी वही मैं आपके लिए वीडियो यह लेकर आई हो, जिसमें संपूर्ण चीज़ें नियम के तहद बताई गई है, अब जानते हैं, सर्वस रेष्ट उ पाए, एक आदस्शी तिति सुरू हो गई है, तो मंत्रों का दान करते हुए, आप सभी आवश्यक रूप से, ओम नमो भगवते वासुदेवाई या जै स्री कृष्णा राधे राधे या स्री सिवाई नमस्तुभ्यम जरूर से कमेंट्स के माध्यम से लिखिएगा, साथ क महादेव का भिस्मरण किजीगा, अब जानते हैं उपाय करना, दीबदान सबसे प्रथम है, तो वही उपाय आपको बताना चाहूंगी, आप सभी जानते होंगे, एक आदस्शी तिति वह भी कार्तिक माह में, अपने आप में अम्रित की बोट की तरह है, आज आप सभी को अवश्यक रूप से विसेज दीबदान करना है, आप सभी जानते होंगे, इस महने इसनान में आउले का जो है चोर्ण या आउले की पत्ती, या काले तिल, गंगा जल और तुलसी की लकडी को समेश्रित करकर, या सामाने सरल तरीके से तुलसी की लकडी को पानी में भीगा कर उससे स्नान करना चाहिए, हलागी उसे ततकाल ही हटा देना चाहिए, तुलसी मा उसमें अपना रस्तत घोल चुकी है, तो आप सभी को आज शाम के समय आवश्यक रूप से विसेज दीबदान करना है, आप सभी को थोड़ा सा काले तिल, इस मेंने बहुत महत तता है काले अधिक आःटर का जात गरते हुए पीपल व्रक्ष की जड़ में समर्पित करना है व्रक्षों मैं में पीपल हो तो आप सभी को पीपल व्रक्ष की दो दीपक इन स्थानों पर जलाने के बाद दवत तीसरा दीपक आप सभी बृत नहीं भी करते हैं तो आप सभी को आज एकादशी तीथी शुरू हो गई है मंत्रों का दान करते हुए घर के मंदीर में इच्छा पूर्ती का दीपक जरूर से लगाना चाहिए कई भक्तिजन एकादशी ब्रत के दिन अखंड दीप लगाते हैं अर्थात पूरे एकादशी तीथी तक यह चलता रहे और उसके बाद यह स्वेम ही परिपूर्ण हो जाता है उस नियम के तहट भी आप सभी लगा सकते हैं अतिस्रेश्ट रहेगा नहीं तो साधार सडल तरीके स्टे स्र रक्षिर दिशा की और घर की रसोई में या पित्रों के नाम का घर के दरवाजे पर भी दीपदान करें हाला कि आज के दिन कार्तिक महा में आवश्यक रूप से बहते हुए पानी में और साथ के साथ महादेव की मंदीर में स्रीहरी विश्णु के निमित बेल पत्र व्रक् सकते हैं घर के दरवाजे पर तुलसी मा में अगर उन स्थानों पर विशेस रूप से करना चाहते हैं तो उनका भाव करते हुए मा तुलसी के आगे जो है समर्पित कर दें इस भाव से कि मैं पीपल रक्ष की जड़ में लगा रही हूं मैं शमी रक्ष की जड़ में लगा आपको उन स्थानों का भी फल से प्राप्त हो जाएगा यह बात हो गई सरलतमकारी की जो दीबदान से संबंधी था अब जानते हैं नौ बचकर पंदरह मिनट पर घर पर किया जाने वाला विशेस उपाय सही समय सही स्थान पर किया गया उपाय जल्दी फल देने वाला होता ह आप सभी को आवश्यक रूप से आज घर पर जो विक्ति बिमार है उसका इसमनन करते हुए ध्यान करते हुए नौ बचकर पंदरह मिनट पर आउले का पानी अर्थात आउला या आउले का चूर्ण या आउले की पत्ती की महत्तता कार्तिक महा में बहुत अधिक कही गई है आप सभी को आउले का हलका सा चूर्ण बना लेना है या कोई भी चीज ले लेनी है आउला से संबंधी जो मैंने बताया बजार में मिल जाती है जल के लोटे में डाल कर स्री सिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए नवचकर पंदरह मिनट के खास समय पर उस ब्यक्ति का जो बीम भूगा एकादशी ती आरंब हो चुकी है तो महादेव स्रीहरी विष्णु का सुन्दर पीले फूलों से सरिंगार करें दुख दरीदरता का नाश होगा कस्ट मिटेंगे और सब कारे बनना आरंब हो जाएंगी कारी सरल है छोटा सा है परंतु लाब अंगिनत है इसके जाकर साथ बेल पत्रतों सिवलिंग के उपर समर्पित करें और गंगाजल जो कि पित्रों का तारण करने और हमारे द्वारा हुई भूल्चुक की गलती को माफ करने के लिए होता है नंदी महराज के उठे हुए पैर पर इस पवित्र महने की एकादशी पर समर्पित कर दे देखर आते हैं तो शाम के समय आप सभी को आवश्यक रूप से यह कारिक करना है सब कारि बने अरंभ हो जाएंगे साथ के साथ इच्छा पूर्ति का दीपक आप सभी को जरूर से आज जलाना है, तुलसी की लकड़ी तुलसी की जो लकड़ी है वह सूख जाए तो उसका आ आप सभी किसी रूई में या किसी कपड़े से, कच्चा शूत से लपेट कर, कपड़ा नहीं प्रयोग में होगा इस बात का ध्यान रखे, कच्चा सूत या रूई में घी में डूबोकर तुल्सी की लकडी को स्रीहरिविष्णु के मंदिर में या घर भर आप सभी को उसका द झाल झाल